तो हेलो गाइस देखिए आज मैं आप लोगों के साथ इस ट्रेस की कटिंग और स्टिचिंग शेर करने वाले हूँ और यह जो ट्रेस है यह बहुत ज्यादा ट्रेंडिंग में चल रहा है तो सोचा मैंने आप लोगों के साथ इसको शेर करती हूँ तो हिलो फैंट के से आप सब उम्मिद करती हूं सब ठीक ठाक होंगे मैंने बहुत दिनों से वीडियो अपलोड नहीं किया था तो सुचा यही ट्रेंडिंग में चल रहा है तो मैं यही अपलोगों के साथ जो है वो शेयर कर देती हूं तो इसको बनाना बहुत ज्यादा आसान है और इसका पैंट और जो कुर्ती है न बहुत ज्यादा ब्यूटिफुल लग रहा है गाई बहुत ज्यादा खूबसूरत ड्रेस है यह तो चलिए इसको बनाते हैं इसको बनाने के लिए देखिए ये वाला फैबरिक मैंने लिया है ये चंदेरी कॉटन फैबरिक लिया है मैंने जो की थोड़ा सा जो है शाइन में होता है वो वाला फैबरिक और कॉटन भी होता है पहने में बहुत थी कमफडेबल होता है ठीक है आप कोई भी फैबरिक में बना सकते हैं ठीक है जैसे आपकी लेंद रो कर दिया है और यहां से हम लगा देते हैं इसका नेक छोटा है इसने मैंने 8 इंच पे सका शोल्डर रगाया है और इसकी जो लेंथ है वह आप अपने मर्जी से रख सकते हैं मैंने इसमें 34 इंची की इस तरह से देखिए जैसे हम अपने नॉर्मल कुर्टी के लिए करते हैं बिल्कुल वैसे ही करना है थोड़ा सा ये अलग है 7 इंच पे मैंने आर्मोल के लिए निशा लगा दिया और 1 इंच मैंने बैक कर दिया है फ्रंट के आर्मोल के लिए अब इसमें अभी हमने क्या करना है ये देख लिजेगा आप लोग थोड़ा सा अलग है मेजर्मेंट आप आपका चेस्ट जो भी हो उसका फोर्द पार्ट यहां पर लगा सकते हैं 10 इच पे लगाया है मैंने और इसमें आपको मार्जिन जो है वो हाफ इंच से ज्यादा नहीं लिना है वन इंच ले सकते हैं आप इस से ज्यादा मार्जिन इसमें आप नहीं रख सकते हैं जितना मैंने चेस्ट रखा है उसका एक इंच मार्जिन मैंने वेस्ट राउन में लगा दिया है और हीप जो है हीप में जो है आपको बिलकुल इसमें हाफ इंच से ज्यादा बिलकुल मार्जिन नहीं रखना है तके मैं अगर इसका जो हो वह बहुत ज्यादा नीचे करना चाहूं तो भी इसमें कर सकती हूं, ठीक है? बिल्कुल भी आपको नहीं रखना है, इसमें ठीक है, यह apple shape बिल्कुल इसी तरह से होता है, थोड़ा सा चोडाई भी होता है और थोड़ा सा round भी होता है, सिर्फ हमने इसकी किनारी जो है, वो round कर देना है, apple shape इसी तरह से बनता है, तो अब देखिए इस तरह से मैं इसको इसमें Noche लगा दिया है यह लगाना बहुत ज़रूरी है, इसके बाद Back मैंने हटा दिया है और फेरंट वाले का Armle मैंने कट कर दिया है तो फेरंट वाले का Armle हमारा कट ऑचूद है, अब इसके बाद देखे यह जो different fabric हमने इसमें लिये थे इसके साथ के लिए तो वही fabric ये 2 meter मैंने लिया है और pink वाला जो fabric है वो मैंने 3 meter लिया था total हमारा 5 meter fabric हो गया है ये और जितना हमने fold किया हमारे top के लिए fold के थे उतना ही fold करना है हमने देखे बिल्कुल बराबर में मिलाना है मेरा थोड़ा सा out हो चुका था ठीक है तो आपको इसमें बिल्कुल बराबर में मिलाना है और उसके बाद जो है मैंने इसको बराबर में cut कर लेना है जैसे देखिए मैं कट कर रही हूँ बिल्कुल वैसे ही कट करना है आपको भी यह देखिए as it is मैंने यह कट कर दिया है कुछ लोग जो है इसको औरे पटी बना कर भी इसमें लगाते हैं अब देखिए जिस तरह से मैं निशान लगा रही हूँ चार इंच पर मैंने इसमें निशान लगाया है फोर इंच पर ही निशान लगाना है हिप तक जहां पर हमने हिप का निशान लगाये हैं बिल्कुल वही तक आपको इसमें फोर इंच पर ही लगाना है अच्छे से देख लिए जगा गाईस जैसे मैं इसमें निशान लगा रही हूँ बिल्कुल वैसे ही लगाना है आप लोगों को थोड़ा थोड़ा सा इसमें इसको इंचे टेप को आगे करते वे इसको अलका सा इसमें निशान लगाना है जैसा हमारा राउंड है बिल्कुल व प्र इंच पर ही लगाना है हमने अपने हिप के नोच तक उसके बाद जो है देखे यहाँ पर हमारा हिप का निशार एजBl में भी यहोंसा था है एज लानगे में तक 24 इंच पर एक्षटगी डिल कर दूगी क्वर्च मेने उसके निल नरॉट है इसलिए मैं इसमें 1.5 इंच जो है वो बड़ा रही हूं अपने अगर 1.5 इंच ही मार्जिन रखा है तो आप इसको 4 इंच पर ही लगाईएगा ठीक है तो आप देखिए इस तरह से मैं इसको मिलाते वे यहाँ पर इसमें इसको कट कर लूँगी ठीक है मैंने इसमें चौक यहां से मैं इसको फटा-फट से कट कर लोंगी जो निशान हमने लगाए हैं बिल्कुल उसी निशान पर हमने इसको कट करना है यह देखिए अब मैं इसको रॉंग साइट फैब्रिक पे रखोंगी यहां से जैसा है हमने वैसे ही रखना है जैसा हमने कट किये हैं हिप का जो नोच है हमारा वहां से हमने इसको बराबर में मिलाना है क्योंकि हमने अपने डिफरेंट फैब्रिक पर भी नोच का निशान हमने लगाए है इसमें तो वहीं नोच हम इसके उपर मिलाते वे इस तरह से इसको बराबर में मिलाकर अच्छे से सिलाई लगा देंगे आप सिलाई hip के notch के पाथ जो है इसको रुका देंगे उसके बार आगे की तरफ fold करेंगे तो चलिए मैं इसको सिलाई लगा कर बता देती हूँ आप लोगों को यह देखिए यह जो round round है ना यहाँ पर भी आप लोगों को अच्छे से notch लगाना है इसने यहाँ पर मैं नोच लगा रही हूँ यह नोच अगर आप लोग लगा होगे तो यह अच्छे से यह आगे की तरफ जो है यह फोल्ड हो जाएगा wrong side fabric पर रखके मैंने इसको सिलाई लगाया है और यहाँ पर भी नोच लगाना है हमने ताके यह आगे की तरफ अच्छे से फोल्ड हो जाए यहाँ पर मैंने लगा दिया है ठीके अब देखें मैं फिर से यहाँ पर लगा कर दिखा देती हूँ आप लोगों को निशान यहाँ पर यहाँ पर ही देखें यह कट लगा दिया है मैंने इसके बाद जो है हमारा यह वाला फैबरिक आगे की तरफ अच्छे से फोल्ड हो जाएगा तो बहुत ज्यादा खुबसूरा ड्रेस है यह गाईस आप लोग भी इसको जरूर बनाईएगा मुझे बहुत ज्यादा अच्छा लगा है अगर आप लोगों को भी अच्छा लगा है तो जरूर इसको बनाईएगा इसका लुक जो है वो बहुत अच्छा है बहुत डिफर करते वह अच्छे से इसको आइरन कर लेना है अगर आप लोगों से यह सेट नहीं हो रहा है तो आप इसको यहां पर कट भी लगा सकते दिखें अगर आप लोगों को इस तरह से नहीं हो रहा है तो यहां पर दिखें यह गुलाई जहां पर आ रही है वहां पर आप इसको पंडे में बहुत आसान हो जाएगा ठीक है मैं इसको सेट करके पिन लगा देती हूं यहां से मैं हाफ ही चंदर की तरह फोल्ड करते वे इसको आइरन कर दिया है उसके बाद मैंने इसको पिन अच्छे से उसके बाद जो है आपको नेक इसमें लगाना है तो सबसे पहले सीधी लेंड रो कर देते हैं और यहां से देखिए मैंने 17 इंच इसकी लेंट ली है और यहां पर जैसे कि मैंने आप लोगों को पता है पॉने 4 इंच का मैंने इसकी चोड़ाई रखी है गले की छ क्का ज़िए है तो जितना हमारा ऑसरे दाखी है वैंने इसके आउपर यह तरह से पहले अजने पाद और देंवे सब्सक्राइब कर लेंगे डिखे है अब हमने इसको यहां से खोलते खी धाह mein海 हो इसको कनेंटिए अब इसमें हमने क्या लगाना है वो भी मैं आप लोगों को आगे चलके मशीन में दिखाऊंगी तो जरूर वीडियो को पूरा देखिएगा गाई अगर वीडियो पसंद आई तो जरूर लाइक कीजिएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा आने वाली नेक्ट कर लेगे देखिए इस तरह से अभी हमने इसको ये कट कर देना है सीधा सीधा तो अब ये हो गया अभी हमारा नेक हमारा ये कट हो चुका है अब हम यहां से थोड़े सा फोल्ड करते वे इसको सिलाय लगा देंगे तो चलिए मशीन पे दिखाती हूँ मैं आप लोगों को कैसे बनाना है चीक है तो अब देखिए सबसे पहले तो यहां से मैं इसको फोल्ड करके मशीन में सिलाय लगा दूँगी यहां से यह देखिए पूरा इसको अभी हमने इसको बंद करके पहले सिलाय लगा लेना है उसके बाद जो है अभी हमने फ्रंट लेना है देखिए य मैंने आइरन करके सेंटर बना लिया था अपने टॉप में और उसके बाद जो है अभी हमने इसमें जैसा हमारा निशान लगाए हैं हमने जैसे बिल्कुल इस तरह से सेंटर मिलाते वे इसको पिन लगा लीजेगा आप लोग अगर आप लोगों को नहीं जमता है तो पिन लग जाए यह सी लाइक अभी ताकि वीडियो बढ़ी न बने इस तरह से अभ यह हमने कट कर लिया आप ने लिया केट लिया इसको अभी हम यहां से कट कर देते हैं थोड़ा सा फैब 좋아요 करेंगे ज्यादा नहीं कौड़ेंगे कि हमने फ्यूजिंग रखाया है इसमें बहुत ही ठ के चे निकाल सकते हैं बाहर ठीक हो जाएगा और लिया च्छे कर लेंगे आप यहां पर जो कोने यह भी कट करना बहुत जरूरी है दिखे इस तरह से आप यहां पर कट्स लगा देंगे नेक के लिए नेक फॉल्ड होने के लिए इस तरह से और उसके बाद हम इसको फॉल्ड क बाहर ठीक है तो अभी देखे मैं इसको अच्छे से जो है वो पीछे की तरफ करते वे पिंस लगा दूँगी आप चाहो तो इसके उपर आइरन कर लीजिएगा आप लोगों को सिलने के लिए बहुत आसाल हो जाएगा बट मैं इसको अच्छे से खीचते वे इसको सेट करते पिन लगा दूँगी उसके बाद मैं डिरेक इसमें सिलना शुरूर करूँगी ठीक है अगर आप लोग बिगनर से तो जरूर आइरन जरूर कर लीजिएगा इसमें देखे मैंने पिन लगा कर अच्छे से सेट कर लिया है इस तरह से एक मने इस तरह से पट्टी लिये डबल फोल्ड कर के लिया है देखिए यहां से भी फोल्ड करके पिन लगा दिया है मैंने अब सबसे पहले कोई भी एक साइड से आप इसको इसको सिलना शुरू करेंगे खाली बिना कुछ लगा ए ठीक है इस तरह से आप इसको सिल लीजिएगा नीचे तक येदेगे कुछ इस त बता रही हूं आप लोगों को फटाफट से ये देखे नीचे तक मैंने इसको उतार दिया आप हम दूसरी तरफ के लिए इसको सिलेंगे अब जब हम इसको दूसरी तरफ सिलाय लगाएंगे उसके वहां पर जो है हमने अभी यहां पर देखिए इस तरह से मैंने पोटली बट इसको सिलते वक्त इसले मैंने इसको पिंट में अच्छे से इसको घुसा कर लगा के रखा है और अभी देखिए कुछ इस तरह से अभी हमने इसमें सिलना है चीक है अब यह सिलने के लिए देखिए गाई आप लोगों को एक और प्रब्लम आएगी इस तरह का यह फूट आ से आपको लूप बनाते हुए दोनों को साथ में इस तरह से बनाते हुए इसके अंदर रखते जाना है और इसको सिलते जाना है बस इतना ही था इसमें तो गाईज मैं अभी इसमें यह जितने भी मैंने इसमें ओपन रखे हैं और इसमें मैंने पूरा इस तरह से इसको बना दिया है आगर आप लोगों को पोटली बटन बनाना नहीं आता है तो जरूर जो है वीडियो देख लीजिएगा मेरे चैनल पर आवेलेबल है डोरी का भी वीडियो आवेलेबल है तो दोनों भी आप इसमें देख सकते हैं कुछ इस तरह से मैंने इसको तयार कर लिया है आप लोगों ये पैनने में अच्छांए आईगा और आप लोगों को ये पहनने में अच्छा नहीं आएगा फिट नहीं आएगा सही फिट नहीं आएगा ठीक है तो इस तरह से ये neck मैंने बना लिया देखिए back neck तो आप देखिए इसका जो हमने front वाले को इस तरह से रखेंगे और उसके ओपर जो है ये back वाला रखेंगे और यहां से हम इसको इस तरह से shoulder लगाते हुए इसको fold कर लेंगे उसके बाद इसको मैं आप लोगों को आगे बताती हूँ ये shoulder जोड़ देती हूँ फिर उसके बाद आगे आप लोगों को बताती हूँ इसमें अभी हमने क्या करना है ठीक है तो आप देखिए shoulder मैंने जोड़ दिया यहां से ये कुछी इस तरह से लग रहा है आप लोगों को आप इसको लटा करेंगे यहां से और उसके बाद जो है मैंने जैसे आप लोगों को बताया था 1 इंच का margin है मेरा तो मा 1 इंच पर ही इसको जैसे हम hip के पास जाएंगे हम इसको half इंच पे कर देंगे ठीक है तो इस तरह से हम इसको सिलाय लगा देंगे साइड की और यह मैंने स्लीव रखा है यह मैंने 8 इंच का एक जो मैंने डिफेरेंट फैबरिक लिया है यह 8 इंच का रखा है मैने आप चाओ तो 10 इंच भी रख सकते हैं बट मुझे वह थोड़ा सा ज्यादा लग रहा था इस लिए मैंने इसको 8 इंच ही रखा है तो चलि इसको पीछे back से है ना इसमें dart बना सकते हो ठीक है यह देखिए यहाँ पर इसका यह चाक है जो कि मैंने half inch पर ही सिला है तो कई चीज तरह से यह कुर्ती जो है वो तैयार हो चुकिए इसकी सलवार भी मैंने बना दिया है और इसकी सलवार की जो वीडियो है वो आप लोग next वीडियो में देखिएगा यह कैसे मैंने इसको बनाया है यह next वीडियो में जरूर दीखिएगा तो का इस वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए, शेर कीजिए मेरी वीडियो इसको और मिलती हूं मैं next वीडियो में तब तक ले बाई लाफिस